इस चार शब्द जो कहानी है इसका टाइग लाइन है इसका टाइग लाइन है इसके अंदर हम लोग ने एक अभी की जो यूथ ओरेंटेड अभी जो प्रॉलम चल रही है समाज में एक बहुती संस्रीड सब्जेक्ट को मैंने लिया है कि इंडिया इसके अंदर छोटे पर रेप केसिस सबसे ज़्यादा बढ़ते जा रहा है और यह मानसिकता लोग की क्यों डवलप हो रही है कि आज इंसान रिष्टों को भूल रहा है चाहे वह यंग्स्टर्स हो चाहे एक एज के इंसान हो ऐसी मानसिकता वह का अनकंट्रोल मेकनिसम क्यों तैयर हो रहा है कि ही वह ऐसा डवलप हो रहा है कि हम हमारे माइंड को गंट्रोल नहीं कर बार है और आए दी नाकबारों में और नूज में हम देखते हैं कि छोटे बच्चों के रेप के सिस बढ़ते जा रहे हैं जो और ते हैं सेक्शल हारास्मेंट का शिकार बंदे जा रही है या तो वह है या तो फिर वह सभी स्टेज तक पहुँच जारी है मूजिक तो है जो वह एंटेटेंटमेंट के समाध्यम ही है मैं हमेशा से मेरे इंट्रो में कहता हूं कि यहां पर समाज के सोचल मुद्द को पहुचाने के लिए सबसे बेस जरिया है तो मूजिक एक बहुत बड़ी अहम भूमी का निभारा इसके अंदर और दीपाली को मैंड में रखते भी हम लोग ने इस चीछ की कि थी कि दीपाली का जो वाइस टिक्चर से वो यूद को बहुत अच्छा लगेगा कि हमारे सौंग का जो कंटेंट है दीपाली का जो आवाज है वो लोग तक हमारे इस कहना चाहूंगी कि बहुत ही अच्छी कॉंपोजीशन है आलोग जी ने बहुत अच्छा गाना बनाया है और अमिताब जी ने बहुत ही अच्छे से इस गाने को लिखा है और मुझे बहुत अच्छा लगा ये गाना गाकर और बहुत ही बहुत इमोशनल सौंग है एक साड और जैसे कि आपको बताया विकरांथ जी ने जो की जिस तरह की यह स्टोरी है, चार शब्द, नाम भी बहुत अलग है और स्टोरी का सब्जेक्ट भी बहुत अलग है तो मुझे बहुत जादा खुशी है इस ऐसे इतने अच्छे सब्जिक का मुझे हिस्सा बने का मौका मिला है तो थांक्स तू विख्रान जी म्यूजिक अच्छली ये साड नंबर है, साड सौंग है और लिरिक्स भी उसी तरह से लिखे गए है और मैंने गाने के भी वैसे ही कोशिश किये कि मैं गाहूं उस तरह से मैं निभापाऊं उस कॉम्पोजिशन को उस तरह से तो विख्रान सार, सोशली मैसेज आप क्यों बार-बार उठा रहे हैं देने के लिए जैसे पहले आपने चाहे सुसाइट की गया था और अभी दूबाया में ये थैंक्यू सो मच मीडिया की आपने ये मुझे सवाल किया है इसके पहले मेरी मैंने अपनी फिल्म बनाई फेस अफ टूथ जिसके अंतर मैंने चेटरन सुसाइट का मुद्दा उठाया था कि हर साल इंडिया में आराउंड पांच हाथ से भी जाता बच्चे सुसाइट करते है वो मेरी 14 अक्टोबर को रिलिस होने जा रही है मुवी अब ही मैंने मैंने डिसाइट किया था कि एज फिल्म मेकर हमशा सोशल मुद्दों पर ही फिल्म बनाऊंगा लेकिन बहुत ही एंटेटेंटन तरीके से और कहीं न कहीं मैं आपके जरीए उन फिल्म मेकर्स को मैसेज देना चाहता हूँ कि कहीं न कहीं आप जो ग्लैमर या जो चीजे भी कंटेंट फिल्म में पिक्चराइज करते हो कहीं न कहीं हम भी उसके लिए फिल्म मेकर भी रिस्पॉन्सीबल है कि लोगों की मानसिकता इसी डवलप होते जा रही है जिससे कि चायल्ड डिफ केसे की बात हो या तो रिलेशन्स डिस्टरबल्स की बात हो एक कंट्रोल मेकनिजम तयार हो रहा है इसके अंदर तो इस मोई के अंदर काफी वर्क आउट करने के बाद में कुछ डॉक्टर्स को भी मने इन्वाल गिया है साइके डॉक्टर्स को जिसमें बहुत ही बायलाजिकल और ज॑गरिफिकल तरीके से हम लोग ने सिक अंदर पिरी नहीं के लोगान है Mars